Kia Sonet को लॉन्च हुए हाल ही में थोड़ा ही टाइम हुआ है, बट अब इसके Accident की वीडियोस और इमेजेस भी सामने आने लगी है। आज मैं आपको Kia सोनेट का FIRST accident दिखाने वाला हूं जो कि इतना ब्रूटल हो जाता है कर्नाटका के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंटेंस रेड कलर के अंदर एच टी एक्स वेरिएंट का Accident होता है और इमेजेस और वीडियो को देखने के बाद यही पता चलता है कि कार फ्लिप होकर जाकर खंबे के अंदर टकरा जाती है। अभी आप सबसे पहले वीडियो देखो कि कैसे इसके Accident को बाद में रेस्क्यू किया जाता है, कार को कैसे सीधा किया जाता है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कार टकराने के बाद कुछ इस कंडीशन में यहाँ पर गिरी हुई थी, जिसके बाद जो लोकल्स हैं उन्होंने इसको सीधा किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कार फ्लिप होने के बाद एक खंभे से टकरा जाती है, जो खंभा है वो भी यहाँ पर गिर जाता है, इलेक्ट्रिक पोल। वीडियो में देखने के बाद ये पता चलता है कि कार किसी और कार से नहीं टकराई है, ओवर स्पीडिंग में हो सकती है ये कार जो कि इतने फ्लिप होने के बाद एक खंभे से जाकर टकरा जाती है। अगर आप कार की कंडीशन देखेंगे तो कार साइड से काफ़ी ज़्यादा इसको इम्पैक्ट हुआ है, जो फ्रंट बम्पर है वो भी निकल कर गिर गया है। इवन जो बोनेट है वो फ्रंट से एकदम सही है, बट जो साइड्स हैं इसकी वो पूरी दब चुकी हैं, जिससे पता चलता है कि कार काफ़ी ज़्यादा फ्लिप हुई है। आपको मैं एक और यहाँ पर वीडियो दिखा देता हूँ। जो एयरबैग्स हैं वो डिप्लॉय नहीं हुए हैं, रीज़न बीइंग कि जो फ्रंट इंपैक्ट है वो नहीं हुआ है, साइड ही इंपैक्ट हुआ है। इस कार के अंदर एच टी एक्स वेरिएंट के अंदर सिर्फ दो ही एयरबैग्स आते हैं, फ्रंट डुअल एयरबैग्स आते हैं, फ्रंट इंपैक्ट ना होने की वजह से वो डिप्लॉय नहीं हुए हैं। बट अगर मैं सेफ्टी की बात करूं इस कार की, तो इतने ज़्यादा फ्लिप होने के बाद जो कार का कैबिन है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सेफ देखने के लिए मिल जाता है। सो ये काफ़ी अच्छा थम्स अप जाता है Kia को, जिनकी जो सेफ्टी है कार के अंदर वो काफ़ी अच्छी बॉडी यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। इवन जो इसकी इलेक्ट्रिक सनरूफ है उसको भी कुछ भी नहीं होता है, जो इंटैक्ट आपको देखने के लिए मिल जाती है। और अगर आपके पास कुछ फुटेजेस और वीडियोज़ हैं Kia सोनेट के Accident या फिर किसी और कार की भी, तो आप मुझे इस ईमेल आईडी पर शेयर कर सकते हैं। सो गाइस, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप क्या सोचते हो इस Accident को देखने के बाद कि कार ओवर स्पीडिंग थी, इस वजह से ये फ्लिप ऑन होकर यहाँ पर Accident इसका हुआ, या फिर क्या इसका रीज़न हो सकता है। और Kia सोनेट की बिल्ड क्वालिटी को लेकर आप क्या कहते हैं उसके बारे में भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, be safe and bye bye.